हाय फ्रेंड्स, मैं सारिका, स्वागत है आपका मेरे और आपके चैनल Gardening with Sarika में। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे ही होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं Jade plant के बारे में। तो आप देख सकते हैं ये मेरा जेट का प्लांट है, ये भी मेरा जेट का प्लांट है और Jade plant बहुत ही अच्छा होता है। इसको हम लकी प्लांट भी कहते हैं घर में, लकी प्लांट के नाम से भी इसे जाना जाता है और लोग इसे घर पे वास्तु के हिसाब से भी रखते हैं। पर मैंने तो बस ऐसे ही लगा लिया था क्योंकि Jade plant मुझे बहुत ही सुंदर लगता था। तो एक छोटी सी कटिंग से इसको ग्रो किया था। आप देख सकते हैं कि एक छोटे से पॉट में लगा हुआ प्लांट है और कितनी अच्छी ब्रांचेस ले चुका है। तो ये काफ़ी मेरा दो तीन साल पुराना प्लांट है और ये जो आप देख रहे हैं जो कि मैंने बोनसाई तैयार किया था, इसी प्लांट की कटिंग से ही तैयार किया था। और इसमें पत्तियाँ थोड़ी बड़ी दिखाई दे रही हैं आपको, शायद इसलिए क्योंकि इसकी मैंने रिपोर्टिंग की थी कंपोस्ट वगैरह मिक्स करके, कुछ एक आध महीने पहले किया था। तो ये जो प्लांट है काफ़ी अच्छा ग्रोथ भी ले रहा है और इसकी पत्तियाँ भी थोड़ी बड़ी आ रही हैं। जबकि मेरा जो पुराना प्लांट है वो छोटे से पॉट में लगा हुआ है और अभी शायद इसकी रूटिंग के लिए भी जगह नहीं मिल पा रही होगी पॉट में, इसीलिए इसकी पत्तियाँ भी थोड़ी छोटी हैं। और आप देख सकते हैं पुराना प्लांट हो चुका है ये। तो बहुत ही अच्छे से घर के गार्डन में चलने वाला प्लांट होता है जेट का प्लांट। इसको आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं और बहुत हार्डी प्लांट होता है। आप कहीं पर भी रख दीजिए घर के गार्डन में, बहुत अच्छे से चलता जाता है। ये देखिए इस तरह से लंबी लंबी ब्रांचेस निकलती हैं और ये एक ऐसा प्लांट होता है कि जिसको आप बहुत आसानी से बोनसाई तैयार कर सकते हैं या फिर टोपियारी तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से Jade plant को आप ग्रो कर सकते हैं और इनको ग्रो करने का तरीका है, कुछ लोग इस, इसे कहते हैं कि पत्तियों से ग्रो हो जाती हैं, जबकि मैंने कभी ट्राई नहीं किया है पत्तियों से ग्रो करना। लेकिन हाँ, ये कह सकती हूँ कि ये बहुत छोटी-छोटी कटिंग से भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि इसमें नोट्स बहुत सारी होती हैं और नोट्स बहुत सारी होती हैं, तो आप इसको कहीं से भी कट करके अगर आप मिट्टी में लगा लेते हैं तो बहुत ही आसानी से ये ग्रो हो जाती हैं। और इसको आप फुल सनलाइट में रख सकते हैं इस प्लांट को। यहाँ देखिए, ये अब आज हम इसकी कटिंग ग्रो करने वाले हैं, तो चलिए देखते हैं किस तरह से कटिंग हमें लगानी है। ये देखिए, जितनी भी टिप की ब्रांचेस निकली हुई हैं सभी को मैं कट कर दे रही हूँ। इस तरह से छोटी-छोटी कटिंग ले लीजिए आप और इस कटिंग्स को ही आप किसी भी तरह की मिट्टी में आप लगा सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि कुछ स्पेशल मिट्टी इसके लिए बनानी पड़े, आप सिंपल मिट्टी जो गार्डन सॉइल होती है उसमें आप इसको लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने कटिंग्स ले ली हैं और सभी कटिंग्स के नीचे से पत्तियों को रिमूव कर दिया है, ये देखिए। और नोट्स बहुत सारी होती हैं छोटी-छोटी, अगर आप इसको इससे छोटी कटिंग भी लेते हैं ना तो वो भी ग्रो हो जाएंगी। तो इस तरह से मैंने कटिंग ले ली है। और सॉइल मीडिया की बात करें तो मैंने जो सॉइल, ये देखिए कटिंग्स में सभी कटिंग्स को हम ग्रो कर देंगे। यहाँ पर सॉइल जो ली है, लिया है मैंने, इसमें इस बार मैंने गोबर की खाद मिक्स करी है। तो इसमें मैंने गार्डन सॉइल, गोबर की खाद और सैंड, ये तीनों की मात्रा मिला करके इस मिट्टी को तैयार किया है। यहाँ पे जो ग्रो बैग मेरे पास आप देख रहे हैं, ये जब मैं नर्सरी से कोई प्लांट लेकर आती हूँ तो ग्रो बैग फेंकती नहीं हूँ। जब मेरे पास पॉट नहीं होता है तो मैं इसी तरह के ग्रो बैग में लगाती हूँ। अब देखिए अपनी कटिंग्स को ले लिया है हमने और इसको अपने सॉइल मीडिया में लगा दिया है। सॉइल इतनी पोरस है, आप देख सकते हैं कि कटिंग बहुत आसानी से अंदर जा रही है। इसके लिए मुझे कहीं से भी होल करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो आप सारी कटिंग्स को इसी तरह से अंदर दबा करके लगा देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारी कटिंग को लगा लिया है एक एक करके, और इसके बाद आप इसमें वाटरिंग कर दीजिए। तो और फ्रेंड्स ध्यान रखें कि जब आप नई कटिंग लगाते हैं, ग्रो करते हैं, तो इनको आप डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें। इनको आप शेडी एरिया में रख दीजिए, जहाँ पर बिल्कुल डायरेक्ट सनलाइट नहीं आती हो वहाँ पर रखिए, जिससे क्या होगा कि रूटिंग आसानी से होगी और प्लांट को संभलने का मौका मिलेगा आपकी कटिंग्स को। और जब इसमें रूटिंग स्टार्ट हो जाए उसके बाद आप इसको फुल सनलाइट में रख सकते हैं। वैसे ये फुल सनलाइट का ही प्लांट होता है, हार्डी प्लांट होता है, या फिर हम कह सकते हैं कि ये बिल्कुल रफ एंड टफ प्लांट होता है कि आप इसको अपने घर के गार्डन में किसी तरह कहीं पर भी रख देते हैं तो आपका प्लांट चलता ही रहता है। बहुत ज़्यादा कंपोस्ट डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इसको एक महीने दो महीने में भी थोड़ा-थोड़ा कंपोस्ट भी डालते हैं तो भी आपके प्लांट के लिए उतना काफ़ी होता है। और फ्रेंड्स बात करते हैं इसमें वाटरिंग करने की, तो वाटरिंग बहुत ज़्यादा इसमें नहीं करना पड़ता क्योंकि इसकी जो स्टेम होती हैं और पत्तियां होती हैं इसमें पहले से ही वाटर स्टोर होता है, इसलिए तभी आप वाटरिंग करें जब ऊपर की सॉइल सूख जाती है, तब आपको इसमें वाटरिंग करना है। बीच-बीच में एकदम से आपको सुबह शाम इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से फ्रेंड्स जो जेट का प्लांट होता है बहुत अच्छा प्लांट है। अगर आपके पास नहीं है तो कहीं से ले आइए कटिंग। वैसे नर्सरी में बहुत आसानी से आपको मिल जाएगी, सौ रुपये डेढ़ सौ तक के आ जाता है। तो इस तरह से आप भी अपने घर पे जेट का प्लांट लगा लीजिए। तो बस फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें फ्रेंड्स। और मैं आती रहूँगी आपके साथ नई नई वीडियो शेयर करने। तब तक के लिए बाय बाय।